नमस्कार मित्रों, पहला क्वेश्चन है धन्वंतरी थे तो ये चिकित्सक थे और इन्हें आरोग्य का देवता भी कहा जाता है। विश्व के पहले सर्जन सुश्रुत को कहते हैं। दूसरा क्वेश्चन है, वस्तु का बड़ा और आभासी प्रतिबिंब बनता है। आंसर होगा इसका अवतल दर्पण। दर्पणों पर फोकस करना है। अगला क्वेश्चन है, रेड रोट बीमारी किस फसल की है? तो इसका सही जवाब होगा गन्ने का लाल धारी रोग, जो कि पानी की कमी से होता है। पाचक रस में कौन सा एसिड होता है? नाम है उसका H C L hydrochloric acid. इसकी पीएच 1.2 होती है और इसे जठर रस भी कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भौतिक परिवर्तन का उदाहरण चीनी का पानी में घुलना, क्योंकि यहाँ पर चीनी की भौतिक अवस्था ठोस से द्रव हो जाती है। बीसीजी का टीका लगाते हैं तपेदिक या टीबी रोग में। बीसीजी का पूरा नाम बेसिलस कैलमेट गुएरिन है, ये भी ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी है, वह है स्टेपिज कान में पाई जाती है, जबकि बड़ी हड्डी जो है वह जांघ में पाई जाती है, फीमर। ऑपरेशन कोकून क्या है? अमेरिका सेना का अभियान जिसमें सद्दाम हुसैन को पकड़ा गया था, ऑपरेशन कोकून कहलाया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित को सुमेलित कीजिए। तो ऐसा भी एक क्वेश्चन आता है, लैक्टोमीटर दूध का अपेक्षित घनत्व मापता है, रेडियोमीटर है विकिरण को मापता है, हाइड्रोमीटर अपेक्षित आर्द्रता को और हाइड्रो हाइड्रोमीटर अपेक्षित घनत्व है। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एलपीजी का मुख्य घटक है तो वह है ब्यूटेन, जबकि सीएनजी का मुख्य घटक मैथेन होता है। मैथेन गोबर गैस का घटक भी माना जाता है, है सबसे ज़्यादा प्रतिशत मात्रा में मैथेन ही होती है गोबर गैस में। सी एच फोर इसका फॉर्मूला है। अगला क्वेश्चन है, नीम के वृक्ष में पुष्प किस माह में आते हैं? तो दोस्तों इसका सही जवाब होगा मई जून के अंदर आते हैं और राजस्थानी भाषा में इन्हें खींचड़ी कहते हैं, खींचड़ी। अगला क्वेश्चन है, डीडीटी है तो डीडीटी एक कीटनाशी है और ये फसलों में कीटों को बचाने के लिए इसका यूज किया जाता है खेतों में और डीडीटी भारत में प्रतिबंधित है। आरडीएक्स पूरा नाम इसका रिसर्च डेवलपमेंट एक्सप्लोसिव, यह विस्फोटक है, तो इसका पूरा नाम याद रखना है RDX research development explosive. Next question है टीएनटी ट्राई नाइट्रोटोलुइन, ये भी विस्फोटक पदार्थ है।
तो इनकी फुल फॉर्म याद रखनी है T N T trinitrotoluene. Next question है, उल्टी दस्त के निर्जलीकरण के दौरान किसकी कमी होती है? तो सिंपल सी बात है दोस्तों, उल्टी दस्त के निर्जलीकरण के दौरान जल की कमी होती है और साथ में NaCl की भी कमी होती है, सोडियम क्लोराइड। अगला क्वेश्चन है कि दूध में कौन सा विटामिन नहीं होता है? राजस्थान पुलिस में पूछे गए हैं सारे के सारे क्वेश्चन। तो आंसर है यहाँ पर विटामिन सी, जो कि दूध में नहीं पाया जाता है, खट्टे फलों में पाया जाता है। अगला क्वेश्चन बहुत ही गजब का है, भोपाल गैस रिसाव कांड में कौन सी गैस का रिसाव हुआ था? तो वो थी मेथिल आइसोसाइनाइड MIC। तीक्ष्ण गंध वाली विषैली प्रकृति की गैस है, इससे काफी जनधन में हानि हुई थी। अगला क्वेश्चन है, पीतल किसकी मिश्र धातु है? तो प्रिय विद्यार्थियों, क्वेश्चन अक्सर ऐसा आता ही है मिक्स मेटल का, तो ध्यान रखना है कॉपर और जिंक पीतल है, जबकि टीन और सीसा सॉल्डर मैटर है, जिसे टाँके लगाने का यूज होता है। टीन और जस्ता सीसा, सॉरी टीन और सीसा फ्यूज तार जो होता है घरों के अंदर, सर्किट के अंदर फ्यूज तार होता है, कटावट, उसके अंदर टीन और शीशे की मिश्र धातु होती है फ्यूज तार के अंदर। ये परिपथ को जलने से भी बचाता है, ये भी ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि 2000 वाट के बल्ब को आधे घंटे काम में लेने पर कितने यूनिट वायु होगी? तो यहाँ पर आपको एक फार्मूला लगाना है, वाट इंटू घंटा बटा एक हज़ार। इस फॉर्मूले की सहायता से आप किसी भी वाट के उपकरण के यूनिट ज्ञात कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, ग्रीन हाउस प्रभाव की गैस है। तो डियर स्टूडेंट, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, क्वेश्चन बड़ा ही नॉर्मल है। आंसर इसका CO2 है और CO2 carbon dioxide को कहते हैं। कार्बन को वायु के आधिक्य में जलाने पर यह गैस बनती है और शुष्क बर्फ भी इसे कहते हैं। अगला क्वेश्चन है कि किस रोग का वाहक मच्छर नहीं है? वह है टाइफाइड। तो वहाँ ऑप्शन के हिसाब से आपको चेक करना है, यानी कि डिजीज को भी आपको देखना चाहिए, डिजीज में से भी क्वेश्चन पूछता है राजस्थान पुलिस एग्जाम में। तो टाइफाइड का वाहक मच्छर नहीं है। अगला क्वेश्चन है, एड्स की दवा है एंटी रिट्रोवायरस, एंटी रिट्रोवायरस। और एड्स का जो एचआईवी वायरस है, ह्यूमन इम्यूनो वायरस, वह इम्यूनिटी को कम करता है, रोग प्रतिरोधक क्षमता को कम करता है। तो यहाँ पर एड्स की दवा का नाम याद रखें।
अब चलते हैं नेक्स्ट वीडियो की ओर, मूवमेंट करते हैं। विदेशी फसल है जोजोबा। जोजोबा इंग्लिश में नाम है होहोबा, इस नाम से भी आ सकती है। तो ये विदेशी फसल है, मूलतः मैक्सिको की फसल है ये। अगला क्वेश्चन है, लौंग पादप का कौन सा भाग है? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, ये फूल की कली है। तो लौंग पादप का कौन सा भाग है? फूल की कली है। तो इस टाइप के क्वेश्चन भी आपको देखना चाहिए। जैसे फलों में खाने योग्य भाग गुदा होता है, ये भी आपको याद रखना चाहिए। अगला क्वेश्चन है, पृथ्वी के अपनी धुरी पर घूमने से, पृथ्वी के अपनी धुरी पर घूमने से दिन और रात बनते हैं, डे नाइट का निर्माण होता है। तो पृथ्वी पर भी फोकस करें और ये चौबीस घंटे में अपना एक पूरा साइकिल चक्कर करती है। अगला क्वेश्चन है, सूर्य का ताप पृथ्वी तक किस प्रक्रिया से पहुंचता है? तो वह है रेडिएशन यानी कि विकिरण। प्रकाश विकिरण के रूप में हमारी पृथ्वी तक पहुंचता है। और न्यूटन ने कणिका सिद्धांत दिया था और कहा था कि छोटे-छोटे कणों से मिलकर ये विकिरण बनी होती है। अगला क्वेश्चन है, हृदय और फेफड़े की आवाज सुनने का उपकरण। तो इसका सही जवाब होगा स्टेथोस्कोप। और इसके साथ में ये भी याद रखें आप कि बीपी को मापने के लिए जो उपकरण काम में लिया जाता है उसका नाम है स्पाइग्मोमैनोमीटर, ब्लड प्रेशर को मापता है। अगला क्वेश्चन है, शरीर में हीमोग्लोबिन का कार्य है, तो ये ऑक्सीजन का ट्रांसपोर्ट करती है। हमारे ब्लड के अंदर जो हीमोग्लोबिन होती है ऑक्सीजन का परिवहन करती है और ऑक्सीजन सभी ऊतकों तक पहुंचाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नाभिकीय ऊर्जा से संबंधित समझौता क्या कहलाता है? यहाँ पर ए फॉर आंसर है और इस समझौते को कहते हैं वन टू थ्री। नाभिकीय ऊर्जा से संबंधित समझौता काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, आंसर इसका मैथमेटिकली है one two three. Next question है, टूटी हड्डी की सही जानकारी। तो हड्डी टूटेगी तो फिर एक्सरा करवाना पड़ता है, तो इसका सही जवाब हुआ एक्सरेज। जबकि टूटी हड्डी पर पीओपी यानी कि प्लास्टर ऑफ पेरिस चढ़ाया जाता है उसे स्टेबल करने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अफीम के पादप का कौन सा हिस्सा औषधीय महत्व का है? तो अफीम के पादप का मेडिसिनल जो पार्ट है वह है कच्चे फलों का दूध और इससे अफीम बनाई जाती है।
और अफीम दर्द निवारक भी है, एक औषधि है। नेक्स्ट है, ध्वनि प्रदूषण को मापने की इकाई, वो है डेसिबल। तो यहाँ पर आपको एक चीज़ बताना चाहेंगे कि नब्बे डेसिबल की जो ध्वनि होती है वहाँ तक की सामान्य ध्वनि है और नब्बे डेसिबल से ज़्यादा की ध्वनि सुनना नुकसानदायी है। डीजे साउंड की ध्वनि होती है 113 डेसिबल के आसपास। अगला क्वेश्चन है कि पृथ्वी, त्रिशूल और नाग क्या है? तो ये मिसाइलों के नाग है, नाम है, मिसाइलों के नाम है। और आर्यभट्ट उपग्रह का नाम इस टाइप का एक क्वेश्चन पूछा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान दिवस कब मनाया जाता है? काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, बहुत फेमस है, आता रहता है। और इसका सही जवाब होगा 30 मार्च। राजस्थान दिवस 30 मार्च को मनाया जाता है। राजस्थान वर्तमान अस्तित्व में 1 नवंबर उन्नीस सौ छप्पन में आया था, ये भी ध्यान रखना है। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, ये भी अक्सर आता रहता है। और कृपया चैनल को subscribe करना ना भूलें। क्वेश्चन है, प्रोटीन की सर्वाधिक मात्रा किसमें पाई जाती है? तो इसका सही जवाब होगा दालों में होती है। और डियर स्टूडेंट्स, एक चीज़ ध्यान रखना है, प्रोटीन की जो इकाई होती है जिससे कि ये मिलके बनी होती है वो है एमिनो एसिड। एमिनो अम्ल प्रोटीनों की संरचनात्मक इकाई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एड्स बीमारी किससे होती है? तो ये संक्रमित खून से भी होती है और वैसे सेक्सुअल डिजीज है। और यह बीमारी जो है इसमें इम्यूनिटी पावर कम हो जाती है, रोग प्रतिरोधक क्षमता कम हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा उपकरण है जो हवा का दाब मापता है? तो हवा का दाब मापने के लिए बैरोमीटर काम में लिया जाता है। तो उपकरणों पर भी फोकस कीजिए, उपकरणों में से भी एक क्वेश्चन आता रहता है। बैरोमीटर हवा का दाब मापता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, श्वेत क्रांति का संबंध किससे है? तो दूध भी तो श्वेत ही होता है, तो श्वेत क्रांति का संबंध दूध से हो गया। दूध उत्पादन को बढ़ाना इस क्रांति का मेन उद्देश्य रहा। इस प्रकार लाल क्रांति, भूरी क्रांति, ये भी आपको क्रांतियों का भी सिस्टम याद रखना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि समुद्र में ज्वार भाटे आने का कारण क्या है? ज्वार भाटा तो समझते हैं, ज्वार भाटे में पानी का ऊपर और नीचे उतरना, ऊपर चढ़ना, नीचे उतरना, और ये कारण है इसका चंद्रमा की गुरुत्वाकर्षण शक्ति के कारण ऐसा होता है। अगला क्वेश्चन बहुत ही अच्छा है, पानी में बर्फ का कितना भाग पानी की सतह से ऊपर रहता है? तो आपने देखा होगा पानी में बर्फ डूबती नहीं है, इसका एक बटा आठवां भाग है जो ऊपर रहता है। अगला क्वेश्चन है, परजीवी पादप कौन सा है? तो परजीवी पादप है अफीम। काफी अच्छा क्वेश्चन है, अफीम।
प्रजीवी पादप है। अफीम की खेती चित्तौड़गढ़ साइड में की जाती है, चित्तौड़ साइड में। और अगला क्वेश्चन है, सामान्य एक व्यक्ति एक मिनट में कितनी बार सांस लेता है? तो इसका सही जवाब है लगभग 16 बार। और ये भी ध्यान रखना है, हमारे हृदय की धड़कन एक मिनट में बहत्तर बार होती है स्वस्थ मनुष्य के में। और चैनल को subscribe करना ना भूलें। अब 2010 के क्वेश्चन देखते हैं जो आरपी में पूछे गए हैं। मानव शरीर का ताप होता है, काफ़ी नॉर्मल क्वेश्चन है, सैंतीस डिग्री होता है और वैसे सत्तानवे पॉइंट चार फ़ारेनहाइट में होता है। अगला क्वेश्चन है, गुरुत्वाकर्षण का सिद्धांत किसने दिया था? तो इसका सही जवाब है न्यूटन, आइजैक न्यूटन। इन्होंने ग्रेविटेशन का सिद्धांत दिया था, गुरुत्वाकर्षण का सिद्धांत दिया था। और आपको पता होना चाहिए न्यूटन बल का भी मात्रक है, तो बल का मात्रक न्यूटन है, ये भी कई बार पूछा गया है। अगला क्वेश्चन है कि सूर्य का प्रकाश पृथ्वी पर कितने सेकंड में पहुँचता है, सॉरी कितने समय में पहुँचता है? तो वो है आठ मिनट और बीस सेकंड के अंदर। और ऑप्शन अगर टोटली सेकंड के दिए हो तो मिनट को भी सेकंड में कन्वर्ट कर देना चाहिए। अगला क्वेश्चन है, जीरो डिग्री सेंटीग्रेड का मान फ़ारेनहाइट में क्या होगा? तो डियर स्टूडेंट इसका सही जवाब होगा बत्तीस फ़ारेनहाइट। तो टेम्परेचर केल्विन का सिस्टम अगले वीडियो में बताएँगे किस तरीके से इन्हें कन्वर्ट करना होता है। अगला क्वेश्चन है, H one N one virus किस बीमारी का है? तो इसका सही जवाब है स्वाइन फ्लू। और बता दें स्वाइन फ्लू सुअरों से रिलेटेड बीमारी है और सुअरों का कच्चा अधपका मांस खाने से ये मनुष्य में भी हो जाती है। अगला क्वेश्चन है, पारा है, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, एकमात्र लिक्विड मेटल है। सभी धातुएँ कमरे के ताप पर ठोस होती है, बट पारा ही एक ऐसी धातु है जो कमरे के ताप पर द्रव अवस्था में पाई जाती है और थर्मामीटर में इसे ही भरा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अग्निशामक के रूप में किस गैस का उपयोग किया जाता है? तो इसका सही जवाब है CO2, carbon dioxide अग्निशामक में यानी कि आग बुझाने में काम में ली जाती है और जो इसका जो सिलेंडर होता है उसमें से CO2 gas निकलती है। अब चलते हैं राजस्थान पुलिस 2003 में पूछे गए क्वेश्चनों पर।
क्वेश्चन है, ऑपरेशन फ्लड का संबंध किससे है? तो ऑपरेशन फ्लड का रिलेशन दूध उत्पादन से है, डेयरी उद्योग से है। अगला क्वेश्चन है, अमेरिका द्वारा 11 सितंबर को वर्ल्ड ट्रेड सेंटर पर आतंकवाद समाप्त करने के लिए कौन सा ऑपरेशन चलाया गया था? तो काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, ऑपरेशन एंड्योरिंग फ्रीडम इसका नाम है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सौर मंडल का सबसे चमकीला ग्रह शुक्र ग्रह है, तो ये भी ध्यान रखना है। और सौर मंडल के अंदर कुल आठ ग्रह हैं, जिसमें सूर्य को शामिल नहीं किया गया है, और वैसे टोटल ग्रह नौ है, तो सौर मंडल में ग्रहों की संख्या आठ होगी। और अगला क्वेश्चन है, कौन सी परत हानिकारक पराबैंगनी विकिरणों को रोकती है? वो है ओजोन। ओजोन परत क्लोरोफ्लोरोकार्बनों की वजह से छलनी हो रही है, इनमें धीरे धीरे छेद हो रहे हैं, तो पराबैंगनी विकिरणें डायरेक्ट धरती पर आने लग रही है और ये कई प्रकार के रोग उत्पन्न करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भूकंप को मापने का उपकरण है, तो वह है सीस्मोग्राफ। सीस्मोग्राफ भूकंप को मापने का उपकरण है और भूकंप जमीन में होने वाली एक कंपन है, वाइब्रेशन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पर्सनल कंप्यूटर का सस्ता विकल्प क्या है? तो पर्सनल कंप्यूटर का सस्ता विकल्प है सिम्प्यूटर। और अगला क्वेश्चन है, जंग लगने से लोहे का भार, तो प्रिय विद्यार्थियों जंग लगने से लोहे का भार बढ़ता है, ये ध्यान रखना है, घटता है नहीं है, बढ़ता है। और जंग का फॉर्मूला होता है F E two O three dot X H two O. जंग में लोहे का ऑक्सीकरण अंक प्लस तीन होता है, ये भी आपको याद रखना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नाभिकीय रिएक्टर में भारी जल का प्रयोग किस रूप में होता है? तो वह है मंदक, न्यूट्रॉनों की गति को कम करने में मंदक के रूप में। अगला क्वेश्चन है, ग्रीन हाउस प्रभाव किसके द्वारा होता है? तो ग्रीन हाउस प्रभाव के लिए जो जिम्मेदार गैस है वह है कार्बन डाइऑक्साइड। CO2 को शुष्क बर्फ भी कहते हैं, अगर ठोस अवस्था में होती है तो ये भी आपको याद रखना चाहिए। और इसकी ज्यामिति बिल्कुल रेखीय होती है। डायनोमा का कार्य क्या है? तो प्रिय विद्यार्थियों यह यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलने का एक उपकरण है। यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूर्य की विकिरण ऊर्जा का कारण क्या है? तो सूर्य की विकिरण ऊर्जा, देखो सूर्य के पास बहुत सारी अनंत ऊर्जा है, इसका रीजन है नाभिकीय संलयन की क्रियाएँ वहाँ पर होती है।
अगला क्वेश्चन है, आकाश का नीला रंग क्यों दिखाई देता है? तो सिंपली एक शब्द में जवाब इसका प्रकीर्णन के कारण आकाश नीला दिखाई देता है। अगला क्वेश्चन है, बनिया किस फ़सल का ग्रामीण नाम है? कपास, जिससे कि रुई प्राप्त की जाती है। और ध्यान रखना, रुई शुद्ध सेलुलोज का एग्जाम्पल भी है, सेलुलोज एक बहुलक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सी जीन है जिसकी प्रजनन शक्ति समाप्त हो जाती है और जिससे दोबारा फ़सल नहीं होती है? तो वह है टर्मिनेटर जीन, टर्मिनेटर जीन। तो ऐसा कोई क्वेश्चन आए तो बताना, आंसर इसका सही टर्मिनेटर जीन होगा। ये भी अच्छा क्वेश्चन है अंतरिक्ष यात्री वाला। अगला क्वेश्चन है, हरित क्रांति के जनक एम एस स्वामीनाथन को कहा जाता है। हरित क्रांति के जनक एम एस स्वामीनाथन है और खेती को बढ़ाना है। पुलिस शहीद दिवस मनाया जाता है। तो दोस्तों, पुलिस शहीद दिवस 21 अक्टूबर को मनाया जाता है। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, पूछने योग्य है। अगला क्वेश्चन है, संतुलित भोजन में कैलोरी की मात्रा कितनी होनी चाहिए? तो वह है लगभग 3000 कैलोरी होनी चाहिए, जिसमें सभी पोषक तत्व उपस्थित हों, उसे कहते हैं संतुलित भोजन। अगला क्वेश्चन है, प्राकृतिक गैस को द्रव के में बदलने के लिए, किसी भी गैस को द्रव में बदलने के लिए दाब को बढ़ाना चाहिए और टेम्परेचर को कम करना चाहिए। तो ये गैसों के द्रवीकरण की शर्त है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओलियम का अर्थ क्या है? जैसे कि नाम से ही पता चल रहा है, ओलियम, ऑयल, ऑयल मतलब तेल, तो ओलियम का अर्थ है तेल बताना है यहाँ पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निरापद दिया सलाई का मतलब क्या है? तो दिया सलाई बोलते हैं माचिस की तिल्ली को, और निरापद दिया सलाई का मतलब है कि मसाले को रगड़ कर हम जलाते हैं ना, रगड़ के जलाना। अगला क्वेश्चन है, रेबीज के टीके का आविष्कार किया था, तो इसका सही जवाब है लुई पाश्चर ने। लुई पाश्चर ने रेबीज के टीके का आविष्कार किया था और रेबीज रेबडो वायरस के कारण होने वाला रोग है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विद्युत मीटर गणक उपयोगिता बताता है। तो बिजली का जो मीटर होता है वो हमारे घरों में कितनी बिजली व्यय करते हैं हम, उस चीज़ को बताता है, और इसकी मात्रक जो है वह यूनिट में हमें बताता है के डब्ल्यू एच किलोवाट हावर्स में।
अगला क्वेश्चन है, चंद्रमा पर उतरने वाला प्रथम मानव? सही जवाब है नील आर्मस्ट्रॉन्ग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बाइसाइकिल यानी कि साइकिल के टायर का आविष्कार किसने किया था? तो सही जवाब इसका जेपी डनलप। अगला क्वेश्चन है, हिरोशिमा पर परमाणु बम गिराया था 6 अगस्त 1945। अगला क्वेश्चन है, पृथ्वी का निकटतम ग्रह शुक्र है और ये चमकीला ग्रह भी है और नियरेस्ट ग्रह भी है शुक्र। अगला क्वेश्चन है, टेलीफोन का आविष्कार किसने किया था? तो वह है ग्राहम बेल, इन्हें भी याद रखिए। अगला क्वेश्चन है, पायरिया रोग मुख्यतः संबंधित है, तो यह है दांतों से संबंधित, जिसमें मुंह में सड़ांध बदबू आने लगती है। और चैनल को subscribe करना ना भूलें। बायोगैस विकास योजना 1980-81 में लागू हुई थी, इसे भी याद रखिए। अगला क्वेश्चन है, एड्स किससे संबंधित है? तो यह लैंगिक बीमारी है। एड्स का पूरा नाम एक्वायर्ड इम्यूनो डेफिशिएंसी सिंड्रोम होता है, ये भी ध्यान रखिए। और एचआईवी इसका रीजन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अग्नि किसका नाम है? तो दोस्तों अग्नि मिसाइल का नाम है, तो ये भी ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सौर ऊर्जा के प्रतिदिन उपयोग से कितने टन कोयले जलाने के बराबर ऊर्जा मिलती है? तो इसके बारे में स्पष्ट कह नहीं सकते क्योंकि सूर्य अनंत भंडार है ऊर्जा का। अगला क्वेश्चन है, सॉरी क्वेश्चन नहीं, यहाँ पर कुछ इम्पोर्टेंट पॉइंट्स लिखे हुए हैं, तो ये भी एग्जाम की दृष्टि से काफ़ी इम्पोर्टेंट है।